हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SCHOOL MATHS SIR में। तो कैसे हैं आप सब? चलिए हम 10th क्लास की NCERT MATHS पढ़ रहे हैं, जिसका कि हमने चैप्टर नंबर 10 स्टार्ट किया है CIRCLE। ठीक है, मैंने एक्सरसाइज 10.1 आपको सॉल्व करा दी है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो इसी प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो। आज से हम एक्सरसाइज 10.2 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके कि मैं आज आपको क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व कराऊंगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज के सवाल। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए स्टूडेंट, 10.2 का क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोल रहा है। From a point Q the length of the tangent to a circle is 24 centimetre and the distance of Q from the centre is 25 centimetre. The radius of the circle is. इन चार ऑप्शन में से बताना है। मैंने ये CIRCLE बना लिया है, आप इस तरह का एक CIRCLE ड्रॉ कर लेना। यहाँ पर मैंने ले लिया इसका सेंटर पॉइंट ओ। अब क्या बोल रहा है, फ्रॉम अ पॉइंट क्यू, मतलब एक पॉइंट है यहाँ कहीं बाहर, ये पॉइंट है क्यू। ठीक है, इससे हमें क्या करना है, एक टेंजेंट ड्रॉ करना है। हम यहाँ से अगर एक टेंजेंट बनाएंगे तो CIRCLE के किसी एक पॉइंट को टच करती हुई ये एक स्ट्रेट लाइन हमने खींच दी। ठीक है, इसको हम बोल देते हैं क्या, टेंजेंट। ये CIRCLE पर यहाँ पर टच कर रही है, इस पॉइंट को हम बोल देते हैं पी। अब आप यहाँ से ओ से इसको पी को मिला दो, ये हमने मिला दिया। ठीक है, ओ से हम क्यू तक की डिस्टेंस भी ले सकते हैं, तो ओ से हमने क्या किया, इस क्यू को भी मिला दिया। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, the length of the tangent to a circle is 24। मतलब टेंजेंट क्या होती है, जो CIRCLE के किसी एक पॉइंट को टच करे, तो पी से क्यू एक टेंजेंट हो गई, इसकी लेंथ आपको दी है 24 सेंटीमीटर। और क्यू से सेंटर तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, 25, मतलब ओ से लेके सेंटर तक की डिस्टेंस आपको दी है 25 सेंटीमीटर। ठीक, अब मैंने आपको इंट्रो पार्ट में बताया है, इंट्रो वीडियो आप देख लीजिए, इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कि जो CIRCLE का सेंटर होता है, सेंटर से अगर सरकमफेरेंस पर एक लाइन अगर आप ड्रॉ करोगे जो कि रेडियस होगी, तो वो क्या होती है, CIRCLE पर 90 डिग्री का एंगल बनाती है। इसके साथ, टेंजेंट के साथ, तो ये 90 डिग्री एंगल होगा। ठीक है, ये क्या हो जाएगी, ओपी CIRCLE की रेडियस, तो हम उसको ले लेते हैं आर। इसी, इसी रेडियस की हमें क्या करना है, वैल्यू बताना है। तो आप इसमें देखो राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है एक, तो आप इसमें क्या लगा सकते हो, पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, वो लगा दोगे तो आपको आर की वैल्यू मिल जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इन राइट एंगल ट्राइंगल कौन सा, ओ पी क्यू, इसमें क्या लगा देते हैं, पाइथागोरस का थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, 90 के सामने हाइपोटेनस होता है, तो 90 के सामने हाइपोटेनस मतलब ओ क्यू का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, O P square plus P Q square. ठीक है, सो ओ पी स्क्वायर ये कहाँ से आ गया, पाइथागोरस थ्योरम से।
ओ पी स्क्वायर मतलब ओ क्यू स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव स्क्वायर, ये हो गया कितना ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, और पी क्यू स्क्वायर मतलब आर का स्क्वायर, सॉरी पी क्यू मतलब ये चौबीस हो जाएगा, और ओ पी स्क्वायर का मतलब हो जाएगा आर स्क्वायर। ठीक है, आर की वैल्यू हमें चाहिए रेडियस, ये आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये कितना हो जाएगा फाइव सेवेंटी सिक्स प्लस ये हो जाएगा आर स्क्वायर। ठीक, आर की वैल्यू चाहिए, so R square is equal to, इसको हम यहाँ ट्रांसफर करेंगे, ये प्लस में है तो यहाँ आके क्या हो जाएगा माइनस में, माइनस फाइव सेवेंटी सिक्स। पंद्रह में से छः गया तो नौ बचेगा, यहाँ ग्यारह में से सात गया तो चार बचेगा, तो R square equal to forty nine, so R बराबर क्या जाएगा अंडर रूट फोर्टी नाइन। इसका आंसर क्या होता है, ये हो जाएगा सेवन का स्क्वायर, सेवन स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो आर बराबर कितना आ गया हमारे पास सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, और यही CIRCLE की क्या हो जाएगी रेडियस, आर की वैल्यू हमें निकालनी थी, तो ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा सही हो जाएगा सेवन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। ये आ गया क्वेश्चन नंबर टू हमारे सामने। इसमें देखिए इन फिगर, इसमें डायग्राम पहले से बना दिया गया है। If T P and T Q are two tangents to a circle with centre O, so that angle P O Q is equal to one hundred ten degree, then angle P T Q is equal to. तो आपके सामने एक ये ज्योमेट्री बनी हुई है जिसमें जो पॉइंट टी है इससे एक टेंजेंट ड्रॉ की गई टी पी, दूसरी टेंजेंट ड्रॉ की गई टी क्यू, दो टेंजेंट हैं। ठीक, एक एंगल की बता दी गई है वैल्यू एंगल पी ओ क्यू, यहाँ पे किस एंगल की बात हो रही है जो बीच में लिखा होता है ओ की, मतलब पी ओ क्यू, ये एंगल हमें बता दिया वन हंड्रेड टेन डिग्री। आपसे पूछा क्या है एंगल पी टी क्यू, मतलब कौन से बीच वाला देखिए टी, पी टी क्यू मतलब इस एंगल की आपसे वैल्यू पूछी गई। तो अभी आपको नहीं पता तो एक्स डिग्री मान लेते हैं इसको। ठीक है, अब कैसे निकलेगा देखिए, ये टेंजेंट है, T P and T Q tangent है। अगर CIRCLE के सेंटर से टेंजेंट पे कोई लाइन ड्रॉ होगी जो कि रेडियस होगी तो वो उसमें क्या बनाती है नाइन्टी डिग्री का एंगल, यहाँ भी नाइन्टी डिग्री और यहाँ भी नाइन्टी डिग्री। ठीक, अब ये कितना हो गया, ये हो गया नाइन्टी, ये भी कितना हो गया नाइन्टी। ठीक है, हमको इसकी वैल्यू चाहिए, तो आप देख रहे हो आपके वो क्या दिख रहा है, एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है। ठीक है, एक क्या दिख रहा है क्वाड्रिलेटरल, कौन सा, T O Q T, P O Q T, quadrilateral P O Q T, ये दिख रहा है। और उससे पहले आप ये नाइन्टी डिग्री लिख देंगे इसको कि angle O P T, O P T कितना होगा, ये 90 डिग्री होगा। और यहाँ पर एंगल कौन सा, ओ क्यू टी, ये भी क्या होगा, 90 डिग्री होगा। ठीक है, कैसे होगा, वो जो मैंने आपको स्टेटमेंट बताया वो स्टेटमेंट थ्योरम आपको यहाँ लिखना है। इस CIRCLE की रेडियस जो होती है टेंजेंट पर क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, 90 डिग्री का एंगल बनाती है। ठीक है, ये तो हमें पता चल गया। अब हम देख रहे हैं क्वाड्रिलेटरल पी ओ क्यू टी, इसमें आप जानते हैं कि क्वाड्रिलेटरल के चारों जो एंगल होते हैं उनका समेशन कितना होता है, 360 डिग्री। ठीक, मतलब एंगल P प्लस एंगल यहाँ पर T प्लस एंगल Q और प्लस एंगल O, इन सबका अगर समेशन करोगे तो कितना आएगा, 360 डिग्री। तो एंगल P कितना है, 90, एंगल T कितना है, ये X है, यही हमें निकालना है। एंगल Q कितना है, ये भी 90 है, और एंगल O का हमें दिया है 110 डिग्री, हो जाएगा 360 डिग्री। ठीक है, इन सबको ऐड कर लेंगे। सो x बराबर कितना जाएगा, x प्लस कितना जाएगा, ये तो 180 हो जाएगा, तो इसमें जोड़ोगे तो आठ एक नौ दो सौ नब्बे है ना, ये हो गया 360। तो x की वैल्यू चाहिए आपको, 290 को वहां ले जाएंगे, सो 360 माइनस 290। ठीक है, x बराबर कितना जाएगा, 0, 16 में से सात नौ गया सात, कितना आ गया, x की वैल्यू आ गई 70 डिग्री। ठीक है, और यही एंगल x क्या है, P T Q, angle P T Q is equal to x is equal to क्या, 70 डिग्री। यही हमें फाइंड करना था, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, पर फिर भी कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तो thanks for watching, for more update please like share and subscribe.